जो अमाइनो एसिड के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड है वो हमारा केमिस्ट्री का गब्बर है। तो शोले फिल्म में एक डायलॉग है भाई और बहुत फेमस हुई थी शोले फिल्म, उसमें गब्बर सिंह एक डायलॉग मारता है कि गब्बर सिंह को केवल एक ही आदमी पकड़ सकता है या मार सकता है, वो है खुद गब्बर सिंह। मैं गब्बर नहीं हूं भाई। मतलब आईयूपैक नेमिंग जब भी करेंगे हम, नेमिंग हमेशा कहां से स्टार्ट करनी है हमने? कार्बोक्सिलिक एसिड से स्टार्ट करनी है। इसके लिए अमिताभ की मूवी का एक डायलॉग और लगा सकते हैं हम कि मैं जहां पे खड़ा होता हूं लाइन वहीं से शुरू होती है। मतलब जहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड होगा नेमिंग वहीं से शुरू होगी। अब Stereochemistry को समझने से पहले आप एक चीज समझिए, ऐसे बना दिया भाई मैंने, ये हमारा यहाँ पे प्रेजेंट है कार्बन। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के अंदर हम पढ़ेंगे कि जो हमारे अल्फा अमीनो एसिड्स हैं उनका nomenclature कैसे किया जाता है, उनकी स्ट्रक्चर क्या है, एक्चुअल में उसकी स्ट्रक्चर के लिए क्या क्या एविडेंसेस हमें मिले हैं, और एक प्रकार से उनकी जो Stereochemistry है उसको हम कैसे क्लासीफाई करेंगे। और पिछले लेक्चर के अंदर जो हमने इसेंशियल और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड पढ़े थे, जैसा कि मैंने आपको 10 इसेंशियल अमीनो एसिड के लिए शॉर्ट ट्रिक भी बताई थी, आज हम पूरी टेबल करेंगे जिसमें इसेंशियल और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड की जो टेबल है वो हम बनाएंगे। साथ में इसेंशियल और नॉन इसेंशियल में जो हमारा आर ग्रुप चेंज होता है वो पार्ट कौन से अमीनो एसिड के अंदर कौन सा रहेगा वो भी हम पढ़ेंगे। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं nomenclature. जैसा कि आपको पता है nomenclature का मतलब होता है सिस्टम ऑफ नेमिंग। किसी का जो नाम रखने का जो तरीका है वो क्या होता है, उसका हमारा nomenclature होता है। अब दो तरह के सिस्टम ऑफ nomenclature अवेलेबल होते हैं, एक होता है हमारा आईयूपैक सिस्टम और दूसरा होता है हमारा कॉमन सिस्टम। आईयूपैक जो सिस्टम होता है वो हमारा एक प्रकार से साइंटिफिक मेथड होता है नेमिंग का। क्या होता है हमारा साइंटिफिक मेथड होता है फॉर नेमिंग। इसके अंदर कोई भी कंपाउंड कहीं पे भी पूरे वर्ल्ड के अंदर अगर कहीं पे भी डिस्कवर होता है तो उसके लिए सर्टेन रूल्स बनाए गए, सर्टेन रेगुलेशंस है, उन रूल्स उन रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग ही जो है आप आईयूपीएसी सिस्टम जो उसका नाम रखता है, इसलिए इसको बोला जाता है साइंटिफिक मेथड। जबकि जो कॉमन सिस्टम है वो बेसिकली हमारा बेस्ड होता है सोर्स के बेसिस पर, कि उसका जो सोर्स है, उसका जो स्रोत है वो हमें प्राप्त कहाँ से हुआ है, उसके बेसिस पर जो है उसका नाम रखा जाता है। तो जो अमीनो एसिड हैं, अमाइनो एसिड्स के अंदर भी क्या है भाई, आईयूपैक सिस्टम भी है कंपाउंड्स की नेमिंग के लिए और कॉमन सिस्टम भी है, लेकिन मोस्ट कॉमनली इसके अंदर जो अडॉप्ट किया जाता है मेथड वो कॉमन सिस्टम होता है, क्योंकि जैसा कि अमाइनो एसिड्स हम पढ़ते हैं 20 हैं, तो मोस्टली 20 अमाइनो एसिड्स को मोस्टली जो है कॉमन नेमिंग से ही जाना जाता है। लेकिन हम यहाँ पर दोनों नाम करेंगे, हम उसका आईयूपैक नेम क्या है वो भी देखेंगे और उसका कॉमन नेम क्या है वो भी देखेंगे। आईयूपैक नेमिंग करने का जो तरीका है वो क्या है। आईयूपैक नेमिंग से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि अमाइनो एसिड्स के अंदर जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो हमारा केमिस्ट्री का गब्बर है। क्या बोला अभी मैंने? जो अमाइनो एसिड के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड है वो हमारा केमिस्ट्री का गब्बर है। तो शोले फिल्म में एक डायलॉग है भाई, और बहुत फेमस हुई थी शोले फिल्म, उसमें गब्बर सिंह एक डायलॉग मारता है कि गब्बर सिंह को केवल एक ही आदमी पकड़ सकता है या मार सकता है, वो है खुद गब्बर सिंह। मैं गब्बर नहीं हूं भाई, ठीक है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो यहां पर भी जो हमने अमाइनो एसिड पढ़ा था, अमाइनो एसिड की स्ट्रक्चर थी हमारी COH NH2H, मैंने बता दिया था आपको ये तीन पार्ट हर एक के अंदर फिक्स रहेंगे, चेंज होगा तो क्या हमारा आर ग्रुप यानी कि वेरिएबल ग्रुप। तो ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड है मैंने बता दिया भाई ये केमिस्ट्री का क्या है, गब्बर है। मतलब आईयूपैक नेमिंग जब भी करेंगे हम, नेमिंग हमेशा कहां से स्टार्ट करनी है, हमने कार्बोक्सिलिक एसिड से स्टार्ट करनी है। इसके लिए अमिताभ की मूवी का एक डायलॉग और लगा सकते हैं हम कि मैं जहां पे खड़ा होता हूं लाइन वहीं से शुरू होती है, मतलब जहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड होगा नेमिंग वहीं से शुरू होगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके लिए दो लाइनें लिख लेते हैं। Most commonly common naming is used, common naming is used for naming amino acids. मैंने बता भी दिया है अभी कि ज्यादातर जो है अमाइनो एसिड्स के लिए हमारी कौन सी नेमिंग यूज होती है, कॉमन नेमिंग। येट फिर भी we can also write their IUPAC names. फिर भी जो है भाई हम क्या लिख सकते हैं भाई, उनके आईयूपैक जो नेम है, आईयूपैक क्या होता है हमारा, International Union of Pure and Applied Chemistry, International Union for Pure and Applied Chemistry, ठीक है। These are given a standard abbreviation. इनकी नेमिंग के लिए भी क्या दी गई है, स्टैंडर्ड एब्रीविएशन दी गई है। And first three letters First three letters of common name are written. तो जब भी नाम लिखा जाता है कॉमन नेमिंग में तो हमेशा क्या ले लिया जाता है, उसके फर्स्ट थ्री लेटर ले लिया जाता है। एंड उसका जो सिंबल है वन लेटर में अगर शो करें तो वो उसका केवल फर्स्ट लेटर लेते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, मान लिया ग्लाइसिन है हमारे पास, तो थ्री लेटर्स के अंदर जब इसके एब्रीविएशन करेंगे तो इसके लिखेंगे ग्लाई, और वन लेटर के अंदर लिखेंगे तो इसको लिखेंगे जी। तो अब हम कुछ कंपाउंड्स पढ़ेंगे, कुछ ऐसे नाम देखेंगे जिनका हम आईयूपैक नेम भी लिखेंगे भाई, और उसके लिए जो है हम उसकी कॉमन नेमिंग भी पढ़ेंगे। आईयूपैक नेमिंग के लिए कौन सा रूल फॉलो हो रहा है वो भी हम जो है साथ के साथ आपको बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहला मैं सबसे सिंपल ले लेता हूं, CH COH NH2, यहाँ पे R group की जगह हम हाइड्रोजन ले लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, NH2 CS2 COOH। अब मैंने क्या बताया था भाई, कार्बोक्सिलिक एसिड जो है केमिस्ट्री का गब्बर है, तो इसको देंगे हम एज नंबर 1 और ये क्या रहेगा हमारा नंबर 2। अब 2 के ऊपर हमारा कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है, NH2 जो ग्रुप है वो क्या है, अमीन। और जब ये हमारा प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप हो, अब यहाँ पे रूल क्या लागू होता है भाई कि किसी भी कंपाउंड के अंदर जब दो या दो से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप होते हैं, एक फंक्शनल ग्रुप कार्बोक्सिलिक एसिड है, एक फंक्शनल ग्रुप अमीन है, तो जो प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है वो यूज होगा एज सफिक्स। किस फॉर्म में यूज करेंगे उसको, सफिक्स की फॉर्म में। और ये जो सेकंड, ये जो कम प्रायोरिटी वाला ग्रुप है ये हो जाएगा एज ए सब्स्टिट्यूएंट, और इसको यूज किया जाएगा हमेशा एज ए प्रीफिक्स। प्रीफिक्स क्या होता है भाई, उपसर्ग, मतलब जो किसी के नाम के आगे लिखे जाते हैं। और सफिक्स होता है भाई प्रत्यय, जो किसी के नाम के पीछे लिखे जाते हैं। और ये होता है भी नंबर ऑफ कार्बन एटम, जो हमें रूट वर्ड बताते हैं कि उसके अंदर कार्बन कितने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जब दूसरी पर अमीन है तो मैं क्या लिखूंगा, 2 अमाइनो। जब नाम लिखेंगे तो फर्स्ट लेटर केवल बड़ा, पोजीशन और नाम के बीच में हमेशा डैश से सेपरेशन होगी। 2 अमाइनो, फिर 2 कार्बन है, इथ, सिंगल बॉन्ड है, एन, और पहली पर ही सफिक्स हमारा कार्बोक्सिलिक है तो उसके लिए क्या यूज करते हैं, ओइक एसिड। तो क्या लिख दूंगा मैं, इथेनोइक एसिड।
ये क्या होगा भाई हमारा इसका IUPAC name. दोबारा से देखेंगे इसके साथ दूसरी पोजीशन पर अमीन ग्रुप है 2 अमाइनो 1 2 1 2, दो कार्बन एक सिंगल बॉन्ड है एन और CH के लिए हमारा ओइक एसिड, तो क्या होगा 2 अमाइनो इथेनोइक एसिड। फिर आ जाती है इसके कॉमन नेम के ऊपर। जैसा कि सबसे सिंपल जो हमारा अमाइनो एसिड है वो यही है, क्योंकि आर ग्रुप जो है मैं पहले बता चुका, आर ग्रुप की जगह क्या हो सकता है भाई, हाइड्रोजन हो सकता है, मिथाइल हो सकता है, फिनाइल हो सकता है, कोई भी रिंग चेन कुछ भी हो सकती है, बेंजीन के साथ में कोई ग्रुप हो सकता है। तो सबसे छोटा जो ग्रुप है हाइड्रोजन वो हमारा इसी के अंदर प्रेजेंट है। इसका जो कॉमन नेम होता है, पिछली लेक्चर के अंदर जो हम इसका स्ट्रक्चर को डिस्कस कर चुके हैं, इसका नाम होता है ग्लाइसिन। ठीक है, अगर हम इसके एब्रीविएशन करते हैं तो एब्रीविएशन में इसको कैसे लिखेंगे, एज जो फर्स्ट 3 लेटर्स है वो हम लेंगे तो क्या लिख देंगे इसको, ग्लाई। ठीक है, और अगर इसका 1 लेटर कोड हम बनाएं तो 1 लेटर कोड हमारा इसके लिए क्या रहेगा, जी। क्लियर है? तो इस प्रकार से आप इसकी नेमिंग कर सकते हो। दूसरी स्ट्रक्चर के अंदर क्या लेते हैं भाई, आर ग्रुप की जगह पे यहां पर जो है आर ग्रुप है, इसकी जगह पर सब ये था पहले वाला कंपाउंड, दूसरा ले लेते हैं हम NH2 CH CH, और यहाँ पे सपोज करो मैंने ले लिया मिथाइल ग्रुप ले लिया, कौन सा ले लिया, मिथाइल ग्रुप ले लिया। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, मैंने बता दिया भाई केमिस्ट्री का गब्बर ये है 1 2 3, अब 3 कार्बन हो गए चेन के अंदर, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ CH3, इसको मैं CH लिख देता हूँ, इसको साइड में ले लेता हूँ NH2 और ये हमारा CH। कैसे भी लिख लें, बात ये भी सेम है ये भी सेम है। इसमें आप और इजी हो जाओगे, 1 2 3 ये हमारी लॉन्गेस्ट चेन हो गई, सेकंड पोजीशन पे हमारा सब्स्टिट्यूएंट हो गया, तो क्या लिखेंगे 2 अमाइनो, 3 कार्बन हो गए, प्रोपेनोइक एसिड। क्या हो जाएगा भाई, 2 अमाइनो प्रोपेनोइक एसिड। इसके लिए कॉमन नेमिंग होती है भाई, इसका नाम होता है एलेनाइन। शॉर्ट फॉर्म जो 3 लेटर में हम एब्रीविएशन करते हैं भाई ALA, और 1 लेटर कोड हो जाएगा हमारा इसके लिए A। तो इस प्रकार से आप कितना ही बड़ा आपको नाम दे दिया जाए भाई, उसके आप IUPAC नेमिंग जो है वो आसानी से कर सकते हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम, CH3 CH CH3 CH NH2 COOH। अब बात वही भी, ये गब्बर है, इसको नंबर 1 2 3 4। अब 2 पे सब्स्टिट्यूएंट है अमीनो, 3 पर सब्स्टिट्यूएंट है मिथाइल। तो अब हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर देखेंगे। अल्फाबेटिकली जिस सब्स्टिट्यूएंट का अल्फाबेटिकली पहले नाम आ रहा है उसको हम पहले लिख देंगे। तो अमाइनो का ए है और मिथाइल का एम है। तो जब आप अल्फाबेट्स को रीड करते हो A B C D, तो पहले ए आता है, तो लिखेंगे कैसे, 2 अमाइनो, फिर 3 डैश लगा के इसकी पोजीशन को सेपरेट करेंगे, मिथाइल ग्रुप होगा हमारा मिथाइल, 4 कार्बन हो गए, ब्यूटेन और ओइक एसिड। तो क्या होगा भाई हमारा 2 अमीनो 3 मिथाइल ब्यूटेनोइक एसिड। तो इस प्रकार से आप जो इसका IUPAC name लिख सकते हो। इसके लिए common naming होती है भाई हमारी वैलिन। एज एब्रीविएशन अगर हम इसकी करेंगे तो इसको लिखेंगे वेल, और वन लेटर कोड जो इसके लिए होगा भाई हमारा वी होगा। क्लियर है? तो इस प्रकार से आप भाई किसी भी कंपाउंड की जो नेमिंग है वो बहुत आसानी से कर सकते हो। क्लियर है? इसके बाद हम आते हैं इसकी स्ट्रक्चर के ऊपर कि जो अल्फा अमीनो एसिड की स्ट्रक्चर है भाई, वो देखने में तो क्या लग रहा है हमें, जो भी स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं, एक के अंदर हमें दिखाई दे रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड है, एक तरफ अमीन ग्रुप है, एक हमारा हाइड्रोजन और एक वेरिएबल ग्रुप यानी कि आर ग्रुप है। लेकिन एक्चुअल में जब स्ट्रक्चर को स्टडी किया गया भाई तो ये पाया गया उस कंपाउंड की स्ट्रक्चर के अंदर अल्फा अमीनो एसिड के अंदर ना तो कार्बोक्सिलिक एसिड है और ना ही NH2 group है। अब आप बोलोगे कि सर आप स्टार्टिंग से पहला लेक्चर भी आपने दे लिया, उसमें भी आपने COH भी बताया, NH2 भी बताया, इस लेक्चर के अंदर भी आपने स्ट्रक्चर जो बताया तो NH2 भी बताया, COH भी बताया है। भाई वो स्ट्रक्चर सही है और ये जो मैं बताऊंगा ये भी सही है, क्योंकि इसका रीजन है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो सबसे पहले हम हेडिंग डालते हैं स्ट्रक्चर ऑफ अमाइनो एसिड। अब पहले हम एक बार अमाइनो एसिड की जो हमारी जो सिंपल स्ट्रक्चर है वो हम बना लेते हैं, ठीक है। ये H हो गया, ये हमारा COH हो गया, ये हमारा NH2 है, ये हमारा R group हो गया। ये इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पे हम NH2 group लिख लेते हैं और यहाँ पे हम H लिख लेते हैं। उल्टा भी कर सकते हैं, यहाँ पे NH2, यहाँ पे R, यहाँ पे H भी ले सकते हो, ये H यहाँ NH2, यहाँ R भी ले सकते हो, वो आपकी मर्जी है, कैसे भी ले लो। अब इसमें होता क्या है, जैसा कि NH2 के ऊपर एक लोन पेयर प्रेजेंट है, आपको पता ही एक बेस है और ये H positive को आसानी से एक्सेप्ट कर सकता है। तो होता क्या है सॉल्यूशन के अंदर जब इसका मिक्सचर बनता है तो ये H positive जो है इसके पास ट्रांसफर हो जाता है ऐसे, कैसे, H C, अब NH2 ये पहले था, एक H और आ गया, क्या होगा हमारा NH3, H positive आया यहाँ पे, इसने लोन पेयर ले लिए, तो अब इसके ऊपर क्या आ गया हमारा पॉजिटिव चार्ज। यहां से क्या हुआ है, अब ये जो बॉन्ड टूटा है ये ऐसे टूटा है, ये क्या गया है H positive, दोनों इलेक्ट्रॉन को लेके चला गया है, सॉरी ये क्या गया है H positive, यानी दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास रह गए। ये ऐसे था, दो और आ गए तो ये ऐसे हो गया। तो कैसे दिखा दूंगा मैं इसको, COO negative, और ये क्या होगा हमारा R। तो इसमें आपको दो चार्जेस दिखाई दे रहे हैं, एक तरफ नेगेटिव और एक तरफ पॉजिटिव। इसको बोला जाता है भाई डाइपोलर आयन, या फिर इसको एक और नाम दे देते हैं भाई ज्विटर आयन फॉर्म। क्या बोल देते हैं इसको, डाइपोलर आयन और zwitter ion form. Dipole, di का मतलब दो, पोल मतलब सिरे, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पोल बन गया है। अब देखिए आप इसको स्ट्रक्चर के अंदर कहीं पर भी ना तो NH2 दिखाई दे रहा है और ना ही हमारा COOH दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो जब हम इस स्ट्रक्चर के लिए कुछ टेस्ट परफॉर्म करते हैं, जैसे कि भाई अगर किसी कंपाउंड के अंदर COH है या NH2 है, वो कंपाउंड्स कैसे होते हैं भाई, वोलेटाइल होते हैं। ठीक है, वोलेटाइल का मतलब भाई which convert into vapours, जो हीट करते ही किसके अंदर बदल जाते हैं, वेपर्स के अंदर। लेकिन जब अमाइनो एसिड्स को हीट किया गया तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई जो है किसी प्रकार के जो है वेपर्स नहीं बनी। तो वहां से एक आइडिया लगाया गया कि हो ना हो इसके अंदर और भी दूसरे टेस्ट किए गए, उसकी सोल्युबिलिटी को चेक किया गया तो ये पाया गया पोलर में घुलता है, नॉन पोलर में नहीं घुलता। अब पोलर में तो पोलर ही घुलेगा, इसका मतलब इसके अंदर कहीं ना कहीं जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन के कारण हमारा पोलर ग्रुप या आयनिक फॉर्मेशन हो गई, जिस कारण से पोलर के अंदर तो सोल्यूबल है लेकिन नॉन पोलर के अंदर सोल्यूबल नहीं है। ठीक है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, as we have already studied alpha amino acids have one acidic group। कौन सा था भाई हमारा acidic group, understand, one acidic group, या लिख लो वन एसिडिक ग्रुप। वो एसिडिक ग्रुप कौन सा अभी हमारा COOH and one basic group. वो बेसिक ग्रुप कौन सा अभी हमारा NH2। ठीक है, तो एट अल्फा कार्बन, कहां पर अटैच हो हमारा अल्फा कार्बन। लेकिन मैंने बताया जैसे कि एक्चुअल में जब देखा गया तो ऐसा नहीं मिला, तो क्या हुआ, but actually this Two groups, these two groups neutralize each other, these two groups neutralize each other by transfer of proton. आ गया ना भाई, ये जो प्रोटॉन है पॉजिटिव, इसके ट्रांसफर से ये दोनों ग्रुप एक दूसरे को क्या कर लेते हैं भाई, न्यूट्रलाइज कर लेते हैं। फ्रॉम कहां से कहां ट्रांसफर हुआ है, COH to NH2, from COOH to N group within molecule. लेकिन ये जो ट्रांसफर होगा भाई विद इन मॉलिक्यूल ही होगा, ऐसा नहीं है किसी दूसरे मॉलिक्यूल के अंदर होगा। Hence amino acids exist as zwitterion. तो इस फॉर्म को क्या बोल देते हैं भाई, ज्विटराइन और डाइपोलर आयन। क्लियर है? ये आपको डाइपोलर आयन मैंने पहले ही समझा दिया है। अब हम क्या पढ़ेंगे, एविडेंस, कि किन तथ्यों से ये बात प्रूफ होती है कि ये जो स्ट्रक्चर है भाई हमारी, ये एक डाइपोलर आयन की स्ट्रक्चर है या एक ज्विटराइन की स्ट्रक्चर है। क्या लिखेंगे, evidence for support of zwitterion, या इसके जगह आप क्या लिख सकते हो भाई, evidence for support of dipolar ion. पहला पॉइंट मैंने आपको पहले ही बता दिया था, तो इसमें हम क्या लिखेंगे, alpha amino acids do not have free NH2 group and free COH group. अभी पढ़ा अभी हमने COH का H NH2 के पास ट्रांसफर हो गया था, ये बन गया था हमारा NH3 positive और ये बन गया था हमारा COO negative. तो ये ग्रुप हमारे प्रेजेंट नहीं है। टू सपोर्ट it, इस बात के समर्थन के लिए भी कि ना तो इसमें NH2 group है और ना ही हमारा COH group है। To support it various experiments, तो इसके लिए भाई अलग अलग जो एक्सपेरिमेंट्स हैं वो किए गए हैं। Various experiments have been done, have been done. अब वो एक्सपेरिमेंट्स कौन कौन से हैं भाई, इसमें सबसे पहला एक्सपेरिमेंट मैंने बता दिया भाई, these are soluble in polar solvents. ये किसके अंदर डिसॉल्व करते हैं भाई, पोलर के अंदर डिसॉल्व करते हैं, but not in non polar solvents. Non polar के अंदर ये डिसॉल्व नहीं करते हैं, ठीक है। दूसरा भी मैंने आपको बता दिया था भाई, these are highly ionic. ये जो अभी क्या है, बहुत ही ज्यादा आयनिक कैरेक्टर रखते हैं। अब आयनिक कैरेक्टर का हमें कैसे पता चलता है भाई? Because have high dipole moment. जब इनका डाइपोल मोमेंट चेक किया गया भाई, डाइपोल मोमेंट क्या होता है भाई, ब्रैकेट में लिख देता हूं मैं, for mu is equal to Q into D, तो उसकी वैल्यू आई भी 10 to 15 dipole. तो ये जो वैल्यू आई which form when form aqueous solution, when form aqueous solution with water raises its dielectric constant. Water का जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है भाई, जैसे इनको डिसॉल्व किया जाता है वो बढ़ जाता है। अब डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है बेसिकली, जिसके अंदर हम टेंडेंसी मेजर करते हैं कि कोई किसी कंपाउंड को कितना डिसॉल्व करेगा। अब जैसे ही हम इसको डिसॉल्व कर रहे हैं उसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। इसका मतलब अब वाटर का आयनिक कैरेक्टर पहले सा, ये डिसॉल्व करते हैं डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट और बढ़ गया, तो ये इस बात को कंफर्म कर देता है कि उसका नेचर जो है वो कैसा है, पोलर है, ठीक है। Which confirm its nature is polar, इस बात को कंफर्म कर देता है कि भी जो उसका नेचर है वो कैसा हमारा पोलर है, ठीक है। Third, as NH2 and COH groups are volatile, कि भाई एक पहले बताया था मैंने अमीनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या है, वोलेटाइल है। इसलिए जो अमाइनो एसिड बना है अगर NH2 और COH group है तो वो कंपाउंड भी कैसा होना चाहिए, वोलेटाइल होना चाहिए, मतलब which convert into vapours. लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं था, but amino acids are non volatile crystalline solids. तो इनका नेचर कैसा था, एक प्रकार से नॉन क्रिस्टलाइन था, ठीक है। अब क्रिस्टलाइन होने से क्या होता है, अब हमने पढ़ा था भाई क्रिस्टलाइन सॉलिड्स क्या होता है, जिसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, हाई होता है, which melt at a very high temperature, which melt at a very high temperature, which indicate large intermolecular Large intermolecular force arise from electrostatic interaction. क्या हो गया उनके बीच में? इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन के कारण जो उनके जो बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग बन गए हैं, जिस कारण से वो वोलेटाइल की बजाय उनका जो नेचर है वो कैसा हो गया है, नॉन वोलेटाइल हो गया। उसके बाद फोर्थ पॉइंट आता है हमारा, अब जब NH2 और COH के लिए, NH2 के लिए Kb value और COH के लिए Ka value, ये होता है हमारा एसिडिक कांस्टेंट फॉर बेस, ये होता है सॉरी कांस्टेंट ऑफ बेसिसिटी, और ये होता है हमारा कांस्टेंट ऑफ एसिडिटी। तो इनकी जो वैल्यूज हैं Ka और Kb values हैं वो हाई होती है, लेकिन जब अमाइनो एसिड्स के लिए ये वैल्यू कैलकुलेट की गई तो ये बहुत ही ज़्यादा स्मॉलर थी। तो क्या लिखेंगे, acidity and basicity constants are very low. इनकी जो वैल्यू है वो क्या अभी बहुत ही ज़्यादा कम है। जैसे एक एग्जांपल ले लिए, Ka value for glycine वो कितनी होती है, 1.6 into 10 raised to the power -10 होती है। और अगर हम Kb value इसके लिए निकालें तो 2.5 into 10 raised to the power -12 होती है। अब K value 10 की पावर -10, Kb की वैल्यू 10 की पावर -12। लेकिन अगर हम नॉर्मल COH लें, नॉर्मल COH के लिए जो Ka value होती है वो हमारी वो नियरली 10 की पावर -5 होती है, और जो NH2 के लिए Kb की वैल्यू होती है भी वो हमारी 10 की पावर -4 होती है। तो ये वैल्यूज कई गुना ज़्यादा है इन वैल्यूज के कंपैरिजन में। तो इनका जो एसिडिटी और बेसिसिटी कांस्टेंट की वैल्यू वो स्मॉल हो गई है। रीजन क्या है, NH2 और COH में COH से H का ट्रांसफर हो गया है और न्यूट्रलाइजेशन हो गया है। और लास्ट वाला है, अब H जब ट्रांसफर हो गया तो ये क्या बन गया, NH3 positive, और ये क्या बन गया, CO negative. इनकी कंफर्मेशन की गई है IR spectra और रमन स्पेक्ट्रा के द्वारा। तो क्या है, presence of NH3 positive and CO negative is confirmed by IR spectroscopy and Raman spectroscopy, not presence of NH2 and COOH। तो IR और रमन स्पेक्ट्रा ने भी किसकी प्रेजेंस को कंफर्म किया है, NH3 positive और CO negative, ना कि NH2 और COH की प्रेजेंस। तो ये हमारे कुछ एविडेंस है जो सपोर्ट करते हैं कि हमारा इस कंपाउंड के अंदर जो है NH2 और COH की बजाय NH3 positive और दूसरा जो हमारा प्रेजेंट है वो COO negative है। क्लियर। इसके बाद आता है हमारा stereochemistry of alpha amino acids. Stereochemistry of alpha amino acids. अब Stereochemistry को समझने से पहले आप एक चीज समझिए, जैसे मैंने ये चार मार्कर ले लिए, ठीक है, चार नहीं मैं दो ही ले लेता हूं आपको। ऐसे सपोज कर लेते हैं हम कि सपोज कीजिए ऐसे बना दिया भाई मैंने, ये हमारा यहाँ पे प्रेजेंट है कार्बन, क्या ये कार्बन, ये इस तरफ हाइड्रोजन होगी, NH2 group हो गया, COOH group हो गया, और यहाँ पे हमारा R group यानी कि वेरिएबल ग्रुप। अब R group suppose करो हाइड्रोजन को छोड़ के, दोबारा देखिए हाइड्रोजन NH2 COH, अगर यहाँ पे भी हाइड्रोजन आ गया तो ये ग्रुप तो सेम हो गई, मिरर इमेज सेम आएगी, मतलब ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है और ये स्टीरियो आइसोमर नहीं है, ठीक है, ये सुपरइम्पोजेबल इमेज हमारी हो गई है। लेकिन H को छोड़ के अगर कोई भी ग्रुप आ जाए, CH3 आ जाए, CH2OH आ जाए, C6H5 आ जाए, तो क्या हो जाता है, ये चारों ग्रुप डिफरेंट हो जाते हैं। तो जिसमें चारों ग्रुप डिफरेंट हो उसको हम क्या बोलते हैं, कायरल कार्बन या कायरल एटम बोलते हैं। तो इसके लिए जरूरी है कि भी जो कंपाउंड है वो हमारा क्या होना चाहिए, कायरल होना चाहिए। कायरल कंपाउंड के अंदर जो है हमें वो जो इमेज आएगी हमारी वो नॉन सुपरइम्पोजेबल आएगी और अलग अलग जो हमारे जो उसकी स्ट्रक्चर इमेजिनेशन है या सुपरइम्पोजेबिलिटी है वो हम देख सकते हैं। तो क्या लिखेंगे, in alpha amino acids all groups attached with a alpha carbon, all groups attached with alpha carbon are different. जितने भी group attach alpha amino acid के साथ है वो सारे के सारे क्या है भाई, डिफरेंट है, केवल एक को छोड़ के। सबसे पहला जो हमने पढ़ा था ग्लाइसिन, ग्लाइसिन में क्या होता है भाई, ये कार्बन इस तरफ भी एच होता है और आर की जगह भी एच होता है, बाकी यहाँ पे CHNH2 ऐसे होता है। तो ये दो ग्रुप है सेम। तो बाकी कोई भी अमीनो एसिड हो गई सब में ये जो ग्रुप होंगे वो क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। Hence alpha carbon atom acts as a stereo centre. तो किसका काम करेगा अभी हमारा, वो एक स्टीरियो सेंटर का काम करेगा। And all amino acids Amino acids are chiral in nature. Chiral का मतलब मैंने बता दिया भाई, जब सारे के सारे ग्रुप जो अटैच होंगे सेंट्रल कार्बन के साथ वो डिफरेंट होंगे, ठीक है। हेंस अब कायरल फॉर्म है तो वो एग्जिस्ट करेगा टू फॉर्म्स के अंदर, hence exist in two forms. वो दो फॉर्म्स कौन सी होती है भाई, D and L form. तो डी एंड एल फॉर्म मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि जिसने भाई पिछले सेमेस्टर के अंदर हमारा कार्बोहाइड्रेट पढ़ा था, कार्बोहाइड्रेट में क्या पढ़ते थे भाई हम, ये हमारा CH हो गया, ये NH2 हो गया, ये H, ये OH, इसका नाम होता था भाई ग्लिसराल्डिहाइड। क्या होता था, ग्लिसराल्डिहाइड। अगर OH लेफ्ट में है तो उसको बोल देते थे L glyceraldehyde, और अगर ये OH राइट में आ जाए, बाकी सारे वही ग्रुप हमारे हैं सेम, तो उसको बोल देते थे डी ग्लिसराल्डिहाइड। तो दो फॉर्म में एग्जिस्ट करना, दो बार लिख दिया, hence exist in two forms, या तो डी फॉर्म होगी या एल फॉर्म होगी। तो अमाइनो एसिड्स भी इसी प्रकार से भी डी और एल फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकते हैं। अब वो पता लगाएंगे कि डी होगी या एल होगी, लेकिन इतना आप समझ लीजिए कि अगर OH लेफ्ट में है तो L use करते हैं उसके लिए नोटेशन, और OH अगर ये हमारा राइट हैंड साइड में है, जैसे आप खड़े हो बोर्ड के साथ में तो ये आपका राइट है, OH राइट में तो राइट हैंड साइड यानी कि D, और OH अगर लेफ्ट में है तो लेफ्ट हैंड साइड यानी कि L। Clear है? तो इसी तरह से अमाइनो एसिड्स के अंदर क्या करेंगे भाई, यहां पर हम साइन ऑफ कन्वेंशन यूज करेंगे NH2 के लिए। अगर NH2 left में है तो L use कर लेंगे और राइट में है तो D use कर लेंगे, ठीक है। तो इतना हमने पढ़ लिया, अमीनो एसिड कायरल है। उसके बाद तो एग्जिस्ट करता है दो फॉर्म में, डी एंड एल में, which are belongs to L series. अब ये भी पता लगा लिया भाई, ये जो दो फॉर्म्स में डी और एल में से जितने अमीनो एसिड है वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, l series में। l series का मतलब क्या है, that is NH2 group configuration at alpha carbon to that of OH group. जो OH है इसकी जगह पे लेफ्ट में हमारा कौन आ गया है, NH2 आ गया है, ठीक है। बाकी का हमारा वही H COH और यहाँ पे हमारा क्या हो गया भाई, RO। या इसको अगर हम 3D के अंदर रिव्यू करेंगे तो 3D में मैं दिखा सकता हूँ, ये CH हो गया हमारा, ये हमारा NH2 group, ये अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर का निशान है भाई।
ये जो डैश दिया हुआ है फार्मूला यूज किया जाता है, ये हमारा अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर का निशान है भाई, ये टुवर्ड ऑब्जर्वर है भाई एच, और ये हमारा क्या हो गया आर हो गया। तो इस प्रकार से आप जो है बता सकते हो। अब आपने एक नाम और सुना होगा जिसको हम बोलते हैं RS notation. क्या बोला जाता है भाई? RS notation. तो क्या लिखेंगे? According to RS notation L alpha amino acids have S configuration. जितने भी एल अल्फा अमीनो एसिड होंगे वो किस कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आएंगे भाई? अगर हम RS notation के अकॉर्डिंग इनको कैटेगराइज करेंगे तो S configuration के अंदर आएंगे। तो हम क्या कह सकते हैं, we can say, अब proteins जो थे भाई, हम क्या कह सकते हैं, proteins constitute of L amino acid but all sugars, जो शुगर्स हैं बिलोंग्स टू d series. जितनी भी शुगर्स हैं भाई वो हमारी बिलोंग करती हैं d series से, और जितने भी proteins हैं वो बिलोंग करते हैं भाई हमारे एल अमीनो एसिड से। क्लियर है? इसके बाद हम करेंगे भाई जो हमारी सीरीज है इसेंशियल और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड्स की, जो पूरी टेबल है 20 के 20 जो हमारे इसेंशियल और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड है उसके लिए जो आर ग्रुप है वो हमारा क्या रहेगा, वो टेबल अब हम साथ के साथ करेंगे। ठीक है, वैसे तो मैंने आपको 10 अमीनो एसिड को याद करने का तरीका बता भी दिया था। ठीक है, अब इसके अंदर हम क्या क्या करेंगे भाई लिख लेते हैं। हम सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे भाई हमारा अमाइनो एसिड का नाम, उसके बाद लिखेंगे उसकी जो स्ट्रक्चर होगी क्या होगी, फिर यहाँ पे लिखेंगे भाई हमारी उसकी एब्रीवेशन, फिर लिखेंगे उसका वन लेटर कोड, और फिर हम उसके लिए देखेंगे भाई आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। अभी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है भाई, ये हम आने वाले लेक्चर के अंदर फर्दर डिटेल के अंदर पढ़ेंगे। तो सबसे पहला एसेंशियल अमीनो एसिड हम सबसे आसानी देख लेते हैं भाई, ग्लाइसिन। मैंने एक चीज पहले बता दिया भाई, कोई भी अमीनो एसिड हो उसके लिए तीन स्ट्रक्चर फिक्स रहेंगे हमारे, COH, NH2 और हाइड्रोजन। चेंज होगा तो क्या भाई हमारा आर ग्रुप। तो मैं जिस भी अमीनो एसिड का नाम लिखूंगा उसके अंदर हम आर ग्रुप जो है केवल वो चेंज होगा, बाकी कुछ चेंज होगा। जैसे ग्लाइसिन अगर हमने लिखना है तो इसके लिए आर ग्रुप क्या होगा, H। तो इसकी स्ट्रक्चर क्या बना देंगे हम, यहाँ पे क्या लिख देंगे, H। Abbreviation कर दीजिए आप। एब्रीवेशन में हम क्या करते थे, फर्स्ट थ्री लेटर, तो हम क्या ले लेंगे GLY। One letter code, first letter क्या है इसका G, तो वन लेटर क्या हो जाएगा भाई G। Isoelectric point इसके लिए क्या होता है हमारा 6.0। दूसरे नंबर पर क्या आता है भाई हमारा एलेनाइन। एलेनाइन भी हम पढ़ चुके हैं भाई, जो H है भाई उसकी जगह पे क्या होता है हमारा यहाँ पे CH3 होता है।
तो क्या स्ट्रक्चर हो जाएगी यहाँ पर, मैं क्या लिख देता हूँ CH3, बाकी सारा हमारा क्या रहेगा भाई, सेम रहेगा। तो एब्रीविएशन इसकी ALA, one letter में इसको A लिख देंगे, और आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट इसके लिए भी क्या होता है हमारा 6.0। उसके बाद थर्ड जो होता है हमारा वैलिन, जिसको मैं स्टार लगा दूं भाई, वो हमारा क्या होगा, एसेंशियल अमीनो एसिड, याद रखेंगे। जिसको स्टार लगा दूंगा वो क्या होगा हमारा एसेंशियल अमीनो एसिड। अब इसमें क्या होगा भाई, यहां पर इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, कार्बन के साथ CH3 का थ्राइस, थ्राइस नहीं सॉरी ट्वाइस, CH3 का ट्वाइस CH। अब ये स्ट्रक्चर कैसे है भाई, इस स्ट्रक्चर को हम ऐसे बना सकते हैं, मैं इसको नीचे बना देता हूँ CH NH2 COH, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, यहाँ पर यहीं पे बना देता हूँ CH CH3 का ट्वाइस, तो इसको ऐसे बना देंगे CH, एक CH3 इस साइड और एक CH3 इस साइड। ये क्या होगा भाई हमारा वैलिन। इसके लिए शॉर्ट फॉर्म क्या होगी अभी हमारी VAL, ठीक है, और इसके लिए सिंबल क्या होगा अभी हमारा V, और आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट इसके लिए भी क्या रहेगा हमारा 6.0। क्लियर है। तो इस प्रकार से आप स्ट्रक्चर वैलिन की बना सकते हैं। उसके बाद फोर्थ है ल्यूसिन, क्या जाता है ल्यूसिन। ल्यूसिन को भी मैं स्टार लगा देता हूँ, ये भी हमारा क्या है कि इसेंशियल अमीनो एसिड है। इसमें क्या होगा भाई, इस कार्बन के साथ यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक CH2 आ जाएगा, बाकी सारा सेम यही रहेगा, पहले वाला CH2 CH CH3 का ट्वाइस, बाकी सारा सेम COH NH2 और ये हमारा H। इसकी स्ट्रक्चर को अगर ओपन करना हो, एक CH3 इस साइड, एक CH3 इस साइड, तो इसकी शॉर्ट फॉर्म आप बना दो अभी। एब्रीविएशन क्या है, फर्स्ट थ्री लेटर है ल्यू, LEU, ठीक है, वन लेटर एब्रीविएशन L, और इसका भी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कितना होता है अभी हमारा 6.0। फिफ्थ आ जाता है अभी हमारा आइसोल्यूसिन, ये भी क्या है हमारा इसेंशियल अमीनो एसिड। इसमें क्या होगा भाई, ये दो यहां से हटा देंगे और यहां से हटा देंगे, क्या लिख देंगे CH3, एक इस साइड आ जाएगा, एक इस साइड आ जाएगा। ये क्या होगा भाई हमारा आइसोल्यूसिन। इसका सिंबल क्या हो जाएगा भाई आइसो, वन लेटर में क्या लिख देंगे इसको आई, और इसका भी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या रहेगा हमारा 6.0। उसके बाद सिक्स्थ आता है हमारा फिनाइल एलेनाइन। अब फिनाइल एलेनाइन को याद करना बहुत आसान है भाई, क्यों? क्योंकि जैसा कि यहाँ पे पता चल रहा है अभी फिनाइल एलेनाइन, एलेनाइन तो हम पहले पढ़ चुके हैं। एलेनाइन में यहाँ पे क्या था भाई CH3 था, यानी CH3 के पास से एक H हटके फिनाइल आ जाएगा, मतलब मैं क्या बना दूंगा NH2 CH CH, यहाँ पे क्या था CH3 था, ये था एलेनाइन, फिनाइल एलेनाइन है, तो CS एक H हटके क्या आ जाएगा इसके साथ में C6H5, या इसको ऐसे भी लिख सकते हो PH, इसका मतलब है फिनाइल। अब सिंबल क्या हुआ PHE, और वन लेटर में इसको क्या लिखेंगे भाई हम P, और इसका जो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट है वो कितना हो जाएगा हमारा 5.9। उसके बाद 7 फिनाइल एलेनाइन जो है भाई इसको भी स्टार लगा लेंगे क्योंकि ये भी हमारा क्या है एक एसेंशियल अमीनो एसिड है। उसके बाद मिथियोनाइन क्या जाता है भाई मिथियोनाइन, मिथियोनाइन में क्या आ जाएगा भाई यार, यहाँ पर हमारा जो CH2 है, यहाँ पे हमारा CH2 CH2 ऐसे CH3, ये क्या होगा भाई हमारा मिथियोनाइन हो जाएगा। तो दो CH2 sulphur के साथ एक मिथाइल ग्रुप। सिंबल क्या हो जाएगा अभी इसका तीन वर्ड में MET, one word में क्या लिख देंगे अभी इसको M, और इसका जो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट हो जाएगा वो होगा हमारा 5.7। उसके बाद 8 आ जाता है, ये भी हमारा एक एसेंशियल अमीनो एसिड है भाई। उसके बाद ट्रिप्टोफान क्या जाता है भाई हमारा ट्रिप्टोफान, इसके ऊपर भी स्टार लगा देता हूँ भाई, ये भी क्या है कि एसेंशियल अमीनो एसिड है। इसमें क्या हुआ भाई, जो CH2 है इसके साथ अब 5 मेंबर रिंग आ जाएगी जिसमें हमारा नाइट्रोजन आ जाएगा। तो ये स्ट्रक्चर थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बना देता हूँ, NH2 CH COH, यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई हमारा CH2, इसके साथ यहाँ पे NH, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड आप इस साइड पे एक और चेन आएगी हमारी बेंजीन की, वो यहाँ पर हम बना देंगे इस प्रकार से। तो ये क्या हो गया भाई हमारा ट्रिप्टोफान। इसमें बेसिकली 4 वर्ड यूज होंगे भाई। अकेला ऐसा हमारा कंपाउंड है भाई जिसमें हम कितने वर्ड यूज करते हैं, 4 वर्ड यूज करते हैं, बल्कि ट्रैप लिखा जाता है, ट्रिप नहीं ट्रैप लिखा जाता है, इसको याद रखिए TRAP। One word क्या हो जाएगा अभी इसका W, क्या हो जाएगा W। एक और भाई जो फिनाइल एलेनाइन है ना उसका वर्ड F होता है, क्या होता है फिनाइल एलेनाइन का F होता है। और ट्रिप्टोफान का जो सिंबल है वो क्या होता है W। एक बात और इंपॉर्टेंट आ गई भाई कि जैसे अब यहां पर अगर हम देखें जो ट्रिप्टोफान है इसका फर्स्ट लेटर तो T है, लेकिन यहां लिखा क्या गया है W, ताकि वर्ड्स एक दूसरे से मिसमैच ना हो, उनकी मिक्सिंग ना हो, इसलिए डिफरेंट डिफरेंट वर्ड यूज किए गए हैं। तो आपसे देख के W W आपको दे करके ये भी पूछा सकता है, बताओ W किसका सिंबल है, या फिर W जो यूज होगा अमीनो एसिड के अंदर के वो हमारा क्या होगा। तो बहुत ध्यान से ये स्ट्रक्चर करनी है भाई। इसके लिए जो पीएच रहेगी वो हमारी 5.9 रहेगी। उसके बाद हमारा 9th आता है सीरीन। ये हमारा नॉन एसेंशियल होता है भाई। इसमें बस हमारा क्या होता है, यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप CH2 के साथ OH आ जाता है। तो क्या लिख देंगे, इसी में डिनोट कर देता हूं मैं सीरीन के लिए, यहाँ पे आ जाएगा भाई हमारा CH2OH। अब सिंबल इसके लिए क्या यूज कर लेंगे भाई, SER हो गया हमारा फर्स्ट 30 लेटर इसके हो गया भाई इसके लिए S, और आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट इसके लिए कितना होता है 5.7। और जो 10th है भाई हमारा वो है सिस्टीन, CYSTEINE। Cysteine में बस थोड़ा सा ये है भाई, ये जो CH2OH था, ऑक्सीजन की जगह पे क्या आ जाएगा, सल्फर आ जाएगा, और कुछ भी डिफरेंस नहीं है सीरीन और सिस्टीन में। मतलब NH2 CH CH, यहाँ पे क्या लिख देंगे CS2SH आ जाएगा। ये क्या हो गया अभी हमारा सिस्टीन। इसके लिए सिंबल क्या रहेगा अभी हमारा, जैसे पहले तीन वर्ड है CYS, फिर लेटर क्या रहेगा हमारा C, और pH इसके लिए कितनी रहेगी हमारी 5.1। ये भी क्या हो गया हमारा कि नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है। क्लियर है। इसके बाद ये हो गए हमारे 10 अमीनो एसिड भाई। जो बाकी के 10 अमीनो एसिड बच गए वो भी हम कर रहे हैं साथ के साथ। अब इनके सिंबल याद रखना बहुत जरूरी है भाई। जो वन लेटर वर्ड है, जो वन लेटर कोड हम यूज कर रहे हैं इनके लिए, और कई जो इसेंशियल है उसके लिए आपको पीएच भी याद रखनी पड़ेगी इसेंशियल के लिए। उसके बाद हम 11th के ऊपर आते हैं। 11th है भाई हमारा ग्लूटामीन। क्या है हमारा ग्लूटामीन। अब देखिए इसमें नाम के पीछे क्या हुआ, अभी अमीन आया हुआ है, ठीक है। एसिड अमाइड वर्ड जो है, मतलब यहां पर हम क्या यूज करेंगे, NH2 CH COOH CH2 CH2 CONH2। Acid amide जो वर्ड होता है एक प्रकार से वो यहां पर आएगा, तो CH2 CH2 COONH CONH2, ठीक है। अब ग्लूटामीन के लिए सिंबल क्या होगा भाई, अब वैसे तो फर्स्ट थ्री अक्षर क्या हमारे GLU है, लेकिन इसके लिए जो एब्रीवेशन यूज की गई वो है GLN। और ग्लूटामीन के लिए जो सिंबल है, जैसा कि फर्स्ट लेटर G है, लेकिन वन लेटर इसके लिए G use नहीं करेंगे क्योंकि G हमारा पहले आ चुका है, ग्लाइसिन आ चुका है, तो दोबारा G use करेंगे। मान लिया एग्जामिनर ने G दे दिया तो हम कैसे समझेंगे कि भाई ये ग्लाइसिन है या ग्लूटामिक एसिड है या फिर ग्लूटामीन है। तो इसके लिए जो वर्ड यूज किया गया है वन लेटर वर्ड, वो है हमारा Q, और pH होती है इसके लिए 5.7। उसके बाद 12th आता हमारा एस्परजीन।
क्या आता है भाई हमारा? एस्परजीन। एस्परजीन में क्या करेंगे भाई हम, बेसिकली एक CH2 को हटा देंगे बस। ये हमारा क्या होगा भाई? एस्परजीन, CNH2 CHCH CH2 के साथ CONH2। Asparagine का सिंबल रहेगा भाई हमारा ASN। क्या रहेगा? ASN N। One letter में इसके लिए वर्ड यूज होता है भाई N। आ गया ना, जैसे Q use हो रहा था ग्लूटामिन के लिए, क्योंकि भाई LA9 पहले आ चुका है। अब A अगर लिख देता है यहाँ पे वर्ड तो वो LA9 है या एस्परजीन है ये तो हम नहीं समझ सकते थे, तो इसलिए एस्परजीन के लिए याद रखेंगे जो वर्ड यूज होता है वो क्या होता है हमारा N, और इसके लिए pH होती है भी हमारी होती है 5.4। उसके बाद 13th आता है हमारा 309। ये हमारा भी एक एसेंशियल अमीनो एसिड है, ठीक है। इसमें सिंपल क्या होगा भाई, एक साइड मिथाइल ग्रुप आ जाएगा और एक साइड जो हमारा फंक्शनल ग्रुप OH आ जाएगा, ठीक है। इसके लिए जो सिंबल यूज होगा हमारा सिंपल वही THR use होगा, और इस तीनों वर्ड पहले वाले, और इसका वन लेटर भी T रहेगा। और 309 के लिए जो pH रहेगी भी वो रहेगी हमारी 5.7। क्लियर है। उसके बाद 309 के बाद भी आता है हमारा 14th tyrosine. Tyrosine के अंदर क्या होगा भाई हमारा CH2 के साथ NH2 CH COH, यहाँ पे क्या है CH2, इसके साथ बेंजीन रिंग के साथ कौन सा फंक्शनल ग्रुप आ जाएगा हमारा OH फंक्शनल ग्रुप आ जाएगा, ठीक है। क्या बताया मैंने, बेंजीन रिंग के साथ में OH फंक्शनल ग्रुप, तो ये क्या होगा हमारा टायरोसिन। अब टायरोसिन का सिंबल TYR। अब सिंबल इसका T नहीं होगा क्योंकि 309 पहले भी आ चुका है, तो थायरो TY है, तो सेकंड लेटर इसका ले लिया गया भाई, ठीक है, Y, तो इसका सिंबल क्या रहेगा Y, और pH कितनी रहेगी हमारी 5.6। उसके बाद जो 15th आता हमारा, 15th अभी प्रोलिन, क्या है हमारा प्रोलिन। अब प्रोलिन की जो स्ट्रक्चर है वो इन सब से डिफरेंट है भाई। उसमें सिंपली बस आपको क्या करना है, यहां पर NH हो गया और इसके साथ हमारा क्या हो गया CH हो गया, ये हमारा क्या हो गया यहाँ पे CH2 CH2, इसके साथ CH2 NH CH NH। ये क्या है हमारी कंप्लीट स्ट्रक्चर है। और ये कौन सी स्ट्रक्चर दिखाई गई है भाई यहाँ पर, इसकी सेकेंडरी स्ट्रक्चर है। सिंबल इसका क्या होता है भाई, pro, abbreviation pro, one letter P, और pH होती है इसकी 6.3। प्रोलिन के बाद जो 16th आता है हमारा एस्पर्टिक एसिड। अब एक एसिड आ गया भाई, तो यहां पर क्या होगा CH2 के साथ कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये क्या होगा भाई हमारा एसिडिक अमीनो एसिड। बताया था ना भाई, जिसमें ग्रेटर नंबर ऑफ COH होंगे वो क्या होंगे हमारे एसिडिक। तो CH2 COOH हो जाएगा। सिंबल क्या रहेगा इसका, S। One word use करेंगे अब इसके लिए D, A use नहीं करेंगे, क्या यूज करेंगे D। और इसकी पीएच होती है भाई 3.0। उसके बाद 17th है हमारा ग्लूटामिक एसिड। ग्लूटामिक एसिड में क्या होगा भाई, एक CH2 और आ जाएगा बस यहाँ पे, CH2 CH2 COOH। ये किसके लिए हो गया भाई हमारे ग्लूटामिक एसिड के लिए। सिंबल क्या होगा इसके लिए, ग्लू। और इसका जो वन वर्ड होता है वो हमारा E होता है, और आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होता है इसका 3.2। उसके बाद 18th आता है हमारा लाइजीन। लाइजीन क्या स्टार लगा देता हूँ, हमारा इसेंशियल अमीनो एसिड है। यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, लाइजीन एक बेसिक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, CH2 का ट्वाइस NH2। ये क्या होगा भाई हमारा लाइजीन हो गया। CH2 का थ्राइस करेंगे बल्कि, मतलब स्ट्रक्चर को अगर मैं बनाऊं कैसे लिखूंगा, NH2, यहाँ पे क्या होगा CH CH2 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 CH2, CH2 का थ्राइस है यानी 3 बार CH2 लिखेंगे और फिर NH2। तो ये क्या होगा भाई, दो हमारे बेसिक ग्रुप हो गए, तो एक प्रकार से बेसिक अमीनो एसिड हो गया हमारा। और कौन सी टाइप होगी, इसेंशियल अमीनो एसिड की टाइप होगी। सिंबल होगा इसका LYS abbreviation, one letter होगा इसका K, और इसके लिए जो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होगा वो होगा 9.7। उसके बाद 19th है हमारा आर्जिनाइन। ये भी क्या है हमारा इसेंशियल अमीनो एसिड है। क्या है, इसेंशियल अमीनो एसिड। अब इसमें और इसमें क्या फर्क है, आर्जिनाइन और लाइजिन दोनों में यहां तक स्ट्रक्चर सेम आएगी, बस यहां से NH2 में से एक H हट जाएगा हमारा और उसके साथ CONH2 amide group आ जाएगा। मतलब क्या लिखूंगा मैं, NH2 CH COH, यहाँ पे क्या आ गया CH2, एक CH2 हट जाएगा। क्या लिख दूंगा इसको, CH2 का ट्वाइस, फिर एक H हट गया हमारा NH, और इसके साथ क्या आ गया C double bond O NH2। तो ये क्या होगा भाई हमारा RG9 होगा। क्लियर है? इसका सिंबल क्या होगा भाई, ARG, one word इसके लिए क्या यूज होगा भाई R, और पी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट हो गया इसके लिए 10.8। और उसके बाद जो लास्ट है भाई हमारा 20, वो क्या आता है भाई हमारा हिस्टिडीन। ये भी क्या है हमारा स्टार लगा देता हूँ, एक इसेंशियल अमीनो एसिड है। ठीक है, इसमें क्या होगा भाई, ये जो CH2 है ऊपर बना लेता हूँ इसकी स्ट्रक्चर में थोड़ी सी यहाँ पे बना लेता हूँ। जो CH2 है भाई उसके साथ है नाइट्रोजन की 5 मेंबर रिंग आ जाएगी, NH2 CH CH CH2। अब इसके साथ मैंने बताया 5 मेंबर रिंग आ जाएगी ऐसे, यहाँ पे नाइट्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन, ऐसे, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड। तो इस प्रकार से क्या होगा हमारा हिस्टिडीन, इसका सिंबल क्या रहेगा, HIS, 3 letter abbreviation, 1 letter abbreviation होगी H, और आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट हो जाएगा इसका 7.6, क्या हो जाएगा 7.6। तो इस प्रकार से भाई आप जितने भी जो हमारे 20 अमीनो एसिड है, चाहे वो एसेंशियल है चाहे वो नॉन एसेंशियल है, पीएच के बेस पर आप उनको ये भी याद कर सकते हो, 3.0 3.2 ये दिखा रहा है मैं एसिडिक अमीनो एसिड है, ये जो ऊपर गए हुए ये बेसिक है और 6 या 7 के आसपास है वो न्यूट्रल है। तो इस प्रकार से भी आज के लेक्चर के अंदर हम इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और दूसरों तक भी इन वीडियोज़ को जितना ज़्यादा हो सके उतना पहुंचाने की कोशिश करें, अकेले ना देखें, ठीक है, और ऑनलाइन देखने की कोशिश करें भी, ताकि चैनल को भी कुछ बेनिफिट हो सके उससे। अगर आप थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करना चाहते हो तो चैनल के सब्सक्राइब के साथ आपका ज्वाइन का बटन आपको दिख रहा होगा, वहाँ से चैनल को ज्वाइन करके मेंबरशिप भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर इतना ही, thank you.